यहां पर एक लॉकर है थोड़ा सा इधर लेक्या आईए लॉकर को देखिए किस तरह से तोड़ा गया है आप लोग ध्यान से देखिए यहां पर इस लॉकर को देखिए किस तरह से तोड़ा गया है लॉकर को तोड़ करके इसमें जो भी गहने या पैसे रखे गए थे वो सार बड़ाख लेकर के जो है यहाँ से जो ताला जो है इसको निकाला गया है और फिर उसके बाद यहाँ से इंट्री किये हैं नवस्कार दोस्तों इसमें हम लोग ग्राम ग्राप कैथवलिया में हैं जो प्राइच बलाख के अंतरगर्था आता है और यहां पर आज बहुत-बड का ज blending कराफियाओं का जो राज है जो खतमुने का नाम नहीं ले रहा है और आप लोग देख सकते हैं यहां पे चोरी की घई है आप यह सकते हैं कि अन्ना नेर। सारा समान पूरा शोक्तिन मलक्ताय के निकाल रहा हो vol आपको मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, यह देखिए आप लो, CCTV फोटो का जो DVR होता है, वो यहाँ पे लगा था, उसको तोड़ करके निकाल ले गए हैं चोर जो है, कि पता न लग पाए कि चोरी किस ने किया है, और यहाँ से जो डेटा होता है, वो डेटा अगर पु इंक्वारी के लिए ले जाया जायाएगा, या पुलिस आती है, इंक्वारी के लिए कि CCTV फोटो के द्वारा आप राधियों को पकड़ा जायाएगा, जो चोर हैं, तो वो लोग इसमें से घुस करके, इसको तोड़ करके, या इसका जो अंदर का DVR है, वो उठा ले गए है और इधर लेक्या आईए, थोड़ा सा इधर भी आपको दिखाते हैं, यहाँ पर आप लोग देख लिजिए, यहाँ पर भी बहुत बड़ी चोरी हुई है, आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर तोड़ करके, यह दूसरा रूम है, और यहाँ पर भी देखिए, आप हमारी है सामान पूरा बिखरा पड़ा हुआ है आप लोग देख सकते हैं और यहां पे एक लॉकर है थोड़ा सा इधर लेकिया आई यह लॉकर को देखिए किस तरह से तोड़ा गया है लॉकर को तोड़ करके इसमें जो भी गहने या पैसे रखे गए थे वह सारे के सारे जो ह बन गया है और आप लोग देख सकते हैं इसका भी ताला तोड़ करके आप लोग देख सकते हैं जो सामान ले जाने लायक था वो ले के चले गए हैं सब देख सकते हैं कि यह ऊपर जो है सामान और रखे गया था इसको देखिए आप लोग दिवाल तोड़ करके फिर उसके अंदर से जो सामान ले जाने लायक था उसको भी उठा ले गए सब दिवाल को देख सकते हैं आप लोग की इस तरह से तोड़े हैं मतलब जो चोर हैं उनके अंदर कोई भी खौफ नहीं है सासन पुलिश का कि वो लोग इससे भैवित हों कोई डर नहीं है उनके अंदर और यह बताएंगे अभी कि चोरी कितने बजी हुई थी कितने बजी चोरी हुई थी यहां पर जब मौके पर हम नहीं थे तो कुछ अनुमान तो हो सकता है ना रात में 10 बजे 11 बजे या बारे के बादा ही था चोरी हो ला यहां पर जो आपके नजदी की पुलिस इस चैसा ने वहा अब सोच लिजिए कि इतनी बड़ी चोरी हुई है और यह आप लोग इतना भीण यहां लगा हुआ है और यह चोरी जो हुआ है चोटा मटा चोरी नहीं है लगभा आट-दस लाख रुपे की करीब में चोरी हुई यह कुछ गहने भी हुए है यहां पर आप लोग देख सक साथ के बारे एक बज़े के करीब में चोरी हुई है और अंदर मैं आपको दिखाया हूं कि कीस तरह से ताला तोड़ करके यहां पे जो जो एलरी था जो नगत कैस था उसको चोर यहां से लेके चले गए हैं और सबसे बड़ी बात था यहां पे CCTV कैमरा लगा हुआ था उसक तो थोड़ा ध्यान से देखिए अप लोग इसे किसी चीज से काटा गया है काट करके जो है यहां से जो ताला जो है इसको निकाला गया है और फिर उसके बाद यहां से इंट्री किये हैं लोग अंदर घूसे हैं और उसके बावजूद आप देख सकते हैं बाहर CCTV कैमरा नहां पे जो चोर हैं या फिर माफिया हैं उनके अंदर भैनाम का कोई चीज है नहीं और अगर उनके अंदर डर होता तो सोच लिजिए कि CCTV कैमरा लगा हुआ है उसके बावजूद घर में घुस करके ताला तोड़ करके जितना सामान ले जाने लाइक था वो लेके चले सब्सक्राइब 8-9 लाग के करीब की चोरी हुई है जिसमें से कुछ 2,5-3 लाख रुपे कैस और 5-6 लाख के करीब में जो है गहने थे और आपको मैं दिखाया भी हूं अंदर कि कैस तरह से जो जो लिरी है जो बॉक्स उसको तोड़ करके उसमें से पैसा या फिर जो सामान रखा गया था उसको यहां से चोर लेकर की चले गए हैं